एक बड़ी खबर इस समय आ रही है जो पड़ा जटका है शिव सेना के मुद्दे पर असली शिव सेना के मुद्दे पर इकनाच शिंदे गुट को बड़ी राहत मिली है चुनावायों की कारवाई पर रोक से सुप्रीम कोट का इंकार अब इलेक्शन कमिशन लेगा सिंबल औ और नाम को लेकर फैसला और जादा जानकारी के लिए सीधे मेरे सयोगी संजे शर्मा सुप्रीम कोट से हमारे साथ चुड़ रहे है इकनाच शिंदे समूह के लिए शिव सेना के इकनाच शिंदे घटक के लिए पड़ी राहत की बात है ये संजे विस्तार से बताईए कर दिया है कि शिवा सेना के असली धड़े जो उस पर पार्टी के नाम निशान और प्रधान पर अपना दावा कर रहा है उसमें सुप्रिम कोट ने चुनाव आयोग को हरी जंडी दे दिया है और यह कहा है कि आप अपने कारवाई करने को सुतंद रहें क्योंकि सुप्रिम कोट ने तमाम सुनवाई के बाद उधव ठाकरे ग्रूप की आतिका खारीज कर दी है और खारीज करने के साथ ही चुनावाई को हरी जंडी देती है कि वो शिवा सेना के नाम निशान और प्रधान को लेकर जो कारवाई कर रहा है जो उन्होंने नोटिक ज दर्जा मिलता है और दूसरे ग्रूप को यह कहा जाता है कि आप अपना घंडा बदलिए आप अपना नाम बदलिए आप अपना प्रधान बदलिए निशान बदलिए यह सारी सीजें चुनाव चिन्न और सिवा सेना के सारी सीजों पर फैसला हो जागा यानि अब तो निर्णे चुनाव आयोग करेगा फिलाल जानकारी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद संजे तो सुप्रीम कोट ने इलेक्शन कमिशन को फैसला लेने की स्वतंतरता दे दी है अब चुनाव आयोग ये फैसला करेगा कि जो शिव सेना का चुनाव है धनुषबान का वो किसके पास जाएगा और असली शिव सेना कौन सी है ये निर्णे अब चुनाव आयोग पर छोड़ दिया गया है इस समय पूरी दुनिया में लोग कन्फ्यूज़ हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या सही है, क्या गलत है क्या सच है, क्या जूट है और ये सपश्टता हम आपको अपने इस नए शो में देंगे सब कुछ ब्लैक और वाइट में बताएंगे इस शो में मेरे बालों के इलावा कुछ ग्रे नहीं होगा हर खबर ब्लैक और वाइट की तरह बिलकुल सपश्ट होगी